स्वागत है आपका मूव मीडिया में, आपके साथ मैं हूं अदिति सिंह। भारत के सबसे बड़े प्रदेशों में से एक उत्तर प्रदेश की राजनीति पर अगर एक नज़र डाली जाए तो यहाँ पर सबसे बड़ा आपको लोकतंत्र देखने को मिलेगा। उत्तर प्रदेश की राजनीति में bahujan samaj party की बड़ी भूमिका है। कई बार उत्तर प्रदेश की सत्ता संभाल चुकी bahujan samaj party की सुप्रीमो Mayawati को लेकर कई बड़े खुलासे भी हुए हैं। उत्तर प्रदेश की राजनीति में जब भी बड़े नेताओं का जिक्र होता है तब Mayawati का नाम जरूर सामने आता है। Mayawati के राजनीतिक जीवन के बारे में तो लोगों को काफ़ी कुछ पता है, पर उनकी निजी जीवन की जानकारी बहुत ही कम लोगों को है। तो चलिए आज मैं आपको उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री Mayawati के जीवन से जुड़े कुछ राज बताऊंगी। Mayawati वह नाम है जिसके बगैर उत्तर प्रदेश की राजनीति और उसमें होने वाले इलेक्शन की कल्पना उनके बगैर कर ही नहीं जा सकती है। वैसे तो Mayawati कभी सत्ता में आना नहीं चाहती थी, उनकी इच्छा तो आईएएस अधिकारी बनने की थी, मगर ज़िंदगी ने कुछ ऐसा मोड़ लिया कि 15 जनवरी 1956 को जन्मी Mayawati bahujan samaj party की अध्यक्ष बन गई और राजनीति में सक्रिय हो गई। हालांकि बताया जाता है कि Mayawati की राजनीति में एंट्री कांशीराम की वजह से हुई और साल 2001 को कांशीराम ने अपना उत्तराधिकारी Mayawati को घोषित कर दिया था। मगर Mayawati के राजनीति में जाने का ये निर्णय उनके पिता को बिल्कुल पसंद नहीं था। उनके पिता प्रभु प्रसाद कभी नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी राजनीति में कदम रखे। इतना ही नहीं, Mayawati के पिता प्रभु प्रसाद ने Mayawati और कांशीराम की नज़दीकियां भी पसंद नहीं थी। उन्होंने तो Mayawati को कांशीराम से दूर रहने तक की हिदायत दे दी थी। हालांकि Mayawati ने पिता की बात को अनसुना कर राजनीति में कदम रख। राजनीति में काला दिन भी आया। 1995 2 जून उत्तर प्रदेश का काला दिन कहलाया जाता है। उस दिन प्रदेश की राजनीति में बड़ा भूकंप आया था जो शायद ही कभी कोई भुला पाया होगा और Mayawati उस दिन को जिंदगी भर नहीं भुला सकती। आखिर 2 जून 1995 को लखनऊ के राज्य अतिथि गृह में आ, ऐसा क्या हुआ था? Mayawati के जीवन पर आधारित एक किताब बहन जी में भी दर्ज है ये वाकया। 1993 में हुआ चुनाव शायद ही कभी होने वाला गठबंधन हुआ था सपा और बसपा के बीच। चुनाव के इस गठबंधन की जीत हुई और मुलायम सिंह यादव प्रदेश के मुखिया बने, लेकिन आपसी मनमुटाव के चलते 2 जून 1995 को बसपा ने सरकार से किनारा कर लिया और समर्थन वापस लेने की घोषणा कर दी। इसी वजह से मुलायम सिंह सरकार की अल्पमत हो गई। ऐसे में नाराज सपा के कार्यकर्ता विधायक लखनऊ के मीराबाई मार्ग स्थित गेस्ट हाउस पहुंच गए, जहां Mayawati कमरा नंबर एक में ठहरी हुई थी। बताया जाता है कि उस गेस्ट हाउस में का जो कांड Mayawati को कमरे में बंद करके मारा गया था और उनके कपड़े भी फाड़ दिए गए थे। जाने वे गुंडे कहां से आए थे। बीजेपी के विधायक ब्रह्मदत्त द्विवेदी ने अपना जान पर खेलकर उस गेस्ट हाउस का दरवाज़ा तोड़ा और Mayawati को सकुशल बचाकर बाहर निकाल आए थे। उत्तर प्रदेश की राजनीति में इस कांड को गेस्ट हाउस कांड से भी जाना जाता है और ये भारत की राजनीति के माथे पर एक कलंक से कम नहीं है। एक नज़र Mayawati के ग्राफ पर कुल संपत्ति पर डाली जाए तो आप हैरान रह जाएंगे। राज्यसभा में नामांकन पत्र दाखिल करते समय Mayawati ने जो संपत्ति की घोषणा की थी, उसके हिसाब से साल 2007 में उनकी संपत्ति जहां 52 करोड़ की थी, वह साल 2012 में 111 करोड़ हो गई। मतलब पाँच साल में तकरीबन दो गुना उन्होंने अपनी संपत्ति बना ली और बैंक खातों में तेरह करोड़ सत्तर लाख से भी ज़्यादा रकम दिखाई और दस लाख बीस हज़ार उनके पास कैश था। हैरानी की बात है कि इतनी ज़्यादा संपत्ति होने के बावजूद उनके पास कोई गाड़ी नहीं है। उत्तर प्रदेश की राजनीति में इतिहास रचने वाली चार बार मुख्यमंत्री रही Mayawati आयरन लेडी के नाम से भी जानी जाती हैं। एक सख्त शख्सियत की वजह से उनके कार्यकाल में जहां कानून का राज स्थापित करने के लिए उनकी तारीफ होती है, तो वहीं बात राजनीतिक आलोचक उन्हें तानाशाह भी। Mayawati की निजी ज़िंदगी पर हमेशा लोगों का सवाल बने रहते हैं। उनमें से एक सवाल यह है कि आखिर उन्होंने शादी क्यों नहीं की। Mayawati ने एक पत्रकार राजीव शुक्ला को दिए गए इंटरव्यू में बताया था कि उन्होंने शादी ना करने का फैसला इसलिए लिया क्योंकि अगर वे शादी करती तो दुनियादारी में ही फंसकर रह जाती। जनता की सेवा, अपने देश के लिए कुछ करना वह चाहती हैं, इसलिए उन्होंने शादी ना करने का फैसला लिया। ये थी उत्तर प्रदेश की चार बार रह चुकी मुख्यमंत्री Mayawati. ऐसे ही हम आपको राजनीतिक जगत से जुड़ी और खास शख्सियत से मुलाकात कराते रहेंगे। ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। इस वीडियो पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.